Hello friends, तो आज की इस वीडियो में मैं आप सबके साथ शेयर करने वाली हूँ बहुत ही इंस्टेंट egg omelette की रेसिपी। ये आज हम बहुत ही हेल्दी बनाएँगे और इस तरीके से बनाएँगे जिससे ये बिल्कुल भी टूटेगा नहीं, बिल्कुल जैसे चपाती बनती है बिल्कुल वैसा ही बनेगा। बहुत ही आसान तरीका है, तो चलिए रेसिपी को शुरू करते हैं। omelet बनाने के लिए सबसे पहले हमने यहाँ पर ले लिया है बारीक कटा हुआ प्याज, इसके बाद चॉप किया हुआ धनिया ले लिया है और हरी मिर्च। मैं यहाँ पे लाल मिर्च भी यूज करने वाली हूँ, इसीलिए हरी मिर्च थोड़ी सी कम ली है। ये दो अंडे ले लिए हैं, एकदम अच्छी क्वालिटी के मैंने एग लिए हैं, बिल्कुल भी चिटके नहीं है। तो अब हमें सबसे पहले एक बाउल में डालने हैं सब्जियां। तो सबसे पहले यहाँ पे डाल रहे हैं प्याज, जो हमने कट किया था वो डाल देते हैं। आप इन सब्जियों के अलावा अगर आपके पास शिमला मिर्च, मटर वगैरह वो भी आप डाल सकते हैं, इससे omelet और भी ज़्यादा हेल्दी बनेगा। इसके बाद डाल देते हैं हरी मिर्च। हरी मिर्च के बाद डाल देते हैं कटा हुआ टमाटर। ये मैंने आधा टमाटर बारीक चॉप कर लिया था। टमाटर में बहुत ज़्यादा जूस रहता है, इसीलिए इसे मैंने थोड़ा सा डाला, वरना omelet जो है वो टूटने का रिस्क रहता है। अब हम डाल देते हैं चॉप किया हुआ हरा धनिया। ये हमारी सारी सब्जियां हो गई हैं। अब इसमें डाल देते हैं हम अंडे। तो ये एक अंडा हम फोड़ते हैं, इसमें दो बार आप नाइफ मारेंगे और ये बहुत ही आसानी से फूट जाता है। ये आप देख सकते हैं फूट गया। दूसरा अंडा भी फोड़ लेंगे। इसमें हमें एक चीज़ का ध्यान रखना है कि जो ये व्हाइट कलर का छिलका है वो नहीं जाना चाहिए। अब डाल देते हैं हल्दी पाउडर, ये हाफ टेबल स्पून है, इससे कलर बहुत बढ़िया आएगा omelet में। अब डाल देते हैं हम इसके बाद नमक। तो मैं यहाँ पे नमक डाल रही हूँ आधा चम्मच, आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं नमक को। नमक के बाद डाल देते हैं लाल मिर्च पाउडर, ये थोड़ा सा है क्योंकि हमने हरी मिर्च भी डाली है इसमें। गरम मसाला पाउडर डाल देंगे, उससे थोड़ा फ्लेवर बढ़िया आ जाएगा। अब हमें अच्छे से अंडे को फेंट लेना है। तो मैंने यहाँ पे एक कांटा लिया है, इससे बहुत अच्छे से फेंट जाता है अंडा। तो अच्छे से बिल्कुल अंडे को फेंट लेंगे। आप अभी देख सकते हैं इसमें झाग नहीं है, जब ये अच्छे से फेंट लेंगे हम इसमें ऊपर झाग आ जाएंगे। बस हमें उसी स्टेज तक इसे फेंटना है। जितना ज़्यादा आप इसे अच्छे से फेंटेंगे omelet जो है जब हम फ्राई करेंगे इसे निकालने में उतनी आसानी होगी। तो आप देख सकते हैं झाग आने लगे हैं। मैंने इसे दो मिनट तक फेंट लिया है। तो अभी हम इसका omelet बनाते हैं। omelet बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पे बड़े साइज का तवा लिया है, उसमें एक चम्मच डाल दिया यहाँ पे ऑयल। तो छोटे चम्मच से दो चम्मच डाला, यानी बड़े चम्मच से अगर आप डालें तो ये एक चम्मच है। कम ऑयल में बनाएंगे हम इसे। यहाँ पे डाल दिया जीरा। जीरा के बाद हमें कर लेना है फ्लेम को मीडियम। मीडियम फ्लेम करके ही हम इसमें अंडा डालेंगे। तो पहले तेल को हल्का गर्म हो जाने दें और अब मीडियम फ्लेम करके हम इसे डाल देते हैं।
अब हम तवे को थोड़ा घुमा लेंगे ताकि जो ये अंडा है वो पूरे में अच्छे से फैल जाए, omelet का थोड़ा सा साइज ऐसे में बढ़ जाता है। तो इस तरीके से बिल्कुल ध्यान से करना है, वरना ये नीचे भी गिर जाएगा। तो इसे मैंने अच्छे से फैला लिया, फ्लेम को मीडियम रखा है, मीडियम फ्लेम पर ही हम इसे कुक होने देंगे। अब हम साइडों से इसे निकालते हैं। साइडों से इसे निकालना जरूरी है, थोड़ा थोड़ा सा निकाल लेंगे, फिर हम एक झटके में इसे पलट देंगे। तो अब हम साइडों से इसे निकाल चुके हैं, ये आप देख सकते हैं घूम रहा है। अब हम इसे निकाल कर पलट देते हैं तो ये टूटेगा भी नहीं। तो ये आप देख सकते हैं पलटने का प्रोसेस, थोड़ा सा तवा को उठाएंगे और इस तरीके से पलट देंगे। तो ये हमारा omelet बिना टूटे बिल्कुल आप देख सकते हैं कितना बढ़िया कलर आ गया और टूटा भी नहीं है। इस तरीके से omelet बनाएंगे। फ्लेम हम मीडियम रखेंगे, मीडियम फ्लेम पर ही omelet banana है। अंदर तक अच्छे से ऐसे में सिक भी जाएगा और टूटेगा भी नहीं। तो दो मिनट मैंने इस साइड भी इसे सिकने दिया। दो दो मिनट हमें हर साइड सेकना है। दो मिनट हो चुके हैं, अब हम पलट लेते हैं। तो इस तरीके से फिर से हम तवे को थोड़ा सा उठाकर पलटेंगे, थोड़ा सा और पलट लेते हैं। और ये आप देख सकते हैं दोनों साइड ही अच्छे से सिक गया है, कहीं से भी कच्चा नहीं रह गया। दोनों साइड आप ये देख सकते हैं अच्छे से सिक गया है और बिल्कुल भी टूटा नहीं। इस प्रोसेस से अगर आप बनाएंगे तो बिल्कुल भी omelet टूटेगा नहीं। तो ये हमारा omelet हो गया बिल्कुल तैयार। बहुत ही ज़्यादा हेल्दी है क्योंकि हमने इसमें बहुत सारी सब्जियां डाली हैं और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है, बिना टूटे बन गया। आप चाहें तो ये बच्चों के टिफिन वगैरह में भेज सकते हैं। थोड़ा सा मैं कट करके दिखा देती हूँ आपको। तो नाइफ से मैं यहाँ पे कट कर रही हूँ। तो ये आप देख सकते हैं कितना बढ़िया है, बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट है और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। तो आप भी इस तरीके से एक बार omelet ज़रूर बनाएं, ब्रेकफास्ट वगैरह में सबको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा, बहुत ही आसानी से बहुत जल्दी बन जाएगा। तो फ्रेंड्स, ये वीडियो आपको कैसा लगा? अगर आज का वीडियो आपको पसंद आया हो तो वीडियो के नीचे लाइक का बटन क्लिक कर दें और अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में।